नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों ये Bang bhasam मैंने बनाई है, बहुत ही शानदार Bang bhasam। और ये दोस्तों एक एक टुकड़ा इसमें बहुत अच्छे से भस्म हुआ है, बहुत अच्छे से। ये ऊपर से राख मैंने उठा दी है और हल्की हल्की आग है अभी नीचे, तो उससे कोई ख़ास बड़ा मसला नहीं है। अब ये जो हमारी भस्म बन चुकी है, ये हम टुकड़े उठा लेते हैं। देखो बहुत शानदार भस्म बनी है दोस्तों, बहुत ही शानदार। तो ये अब टुकड़े मैं उठा रहा हूँ। कोई इसमें बिल्कुल दोस्तों जिसे कहते हैं कि एक दाना कच्चा रहना, कोई एक दाना भी इसमें कच्चा नहीं रहा। सारी जितने भी टुकड़े रखे गए थे बहुत अच्छे से भस्म हो गए, बहुत अच्छे से। और ये दोस्तों एक नए एक स्पेशल तरीके से मैंने ये भस्म बनाई है। अब ये तरीका मैं अपने स्टूडेंटों को सिखाऊंगा। सबसे पहले तो मेरे स्टूडेंट यशराज और अमरजीत, इन दो स्टूडेंटों को ये मैंने सिखानी है। और बाकी इसके अलावा और भी जो मेरे स्टूडेंट हैं जो सही तरीके से काम करेंगे तो उन्हें ये मैं सिखाऊंगा। बाकी दोस्तों ये मैंने अलग निकाल लिया, ये देखें बहुत शानदार भस्म बनी, बहुत शानदार, बहुत हल्की और मतलब दूध जैसी, जिसे कहते हैं ना कि दूध की तरह सफ़ेद, वैसी ही ये भस्म बनी। अभी थोड़ा मैं बाहर आपको दिखा देता हूँ। ये देखें दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको पसंद आई होगी और ख़ास करके ये वीडियो मेरे स्टूडेंट यशराज के लिए है, क्योंकि कुछ दिनों बाद वो मेरे पास आने वाला और ये चीज़ मुझे यशराज को सिखानी है।